बिहार में एक बार फिर नदी पर बना पुल बह गया पुल नर्माड में किस सीमा तक भरष्टाचार हो रहा है या हुए है या आप पुल की सिती देख कर ही समझ सकते हैं यह पुल जो आप देख रहे हैं कोई पुरानी या जरजर पुल नहीं है यह अररिया का एक निर्माणा थी पुल है यहां सिकटी के पडरिया में बकरा नदी पर 12 करोन की लागत से पुल बन रहा था जो मंगलवार को नदी में समा गया सोचिए यह पुल अभी पूरा बना भी नहीं था और नदी में गिर गया सालों से लोग इस पुल के बनने का इंजार कर रहे थे बनने के बाद यह पुल सिखटी और पुर्सा काटा प्रखंड को चोड़ता लेकिन पानी का तेज बहाओ नहीं जह सका पकरा नदी पर पुल बन रहा उद घाटन होना था उसके पहले ही वो समाहित हो गया नदी में अब इससे उमीद करिए कि संस्थाकत भरष्टाचार किस रुप में फ्ल और पुल राब्यार के अंदर बहा पूरे तोर पर आज नहीं कई ऐसे पूल समा गया है नदी में जिसके उदारन विहार रहा है और हमनों लगतार ये सवाल खड़ा करते रहे हैं कि ऐसे सम्यतकों के खिलाब कठोर्तम करवाई होनी चाहिए या जो पदादिकारी उसमें काम करवा रहा है जो इंजिनियर है बीना उनके मिली भगत के संभव नहीं है और उनकी मिली भगत का ही प्रनती है कि क्वालिटी से सजोता होता है सत्रा महिने में लोगों ने काम किया तो लोगों को परसानी बढ़ गई थी चुकि संसागत भरस्ताचार तूट रहा था खतम हो रहा था बदले में चले गए टेड़ा करकर के मुह बोल रहा है आज तो पता ना होना चाहिए ये एक दिन में एक साल में डेड़ साल का पूली ने बना हुआ है ये पूल बनने में तो लगे होंगे तीन साल चार साल तो इसकी निव रखी गई जब से ही पूल की हलात जब यह हे जिसका बेसी खराब होगा, आने वाला कल में क्या होगा? इस तिर्फ अरिया का सवाल सिक्टी का सवाल नहीं है इस सवाल पूरे बिहार में कई ऐसे पूल है एने चाहिए की पूले है तो देखेए कि आने वाले कल में वह भी परभा होगा तिलुकुल एक दम कंप्रमाइज क्या जा रहा है क्वालिटी से कोई सुझने वाला नहीं है अगर संग्यान देने के लिए ध्याना करस्थ करिये तो उस पर भी संग्यान नहीं लिए आती है प्षित करे लोगों का कहना है कि स्थानी बीजेपी विधायक विजेव कुमार मंडल और सांसत प्रदीप कुमार सिंग्ग ने इस पुल को बनाने के लिए बहुत कोशिश की थी पहले जब यह पुल बना था तो बाड की वजह से नदी का किनारा दूर चला गया था जिसके बाद 12 क्रोन रुपे की लागत से नदी के किनारे तक पुल को बड़ा बनाने का काम शुरू हुआ लेकिन विभाग के लोगों ने ध्यान नहीं दिया और ठेकेदार ने सही से काम नहीं किया इस वजह से मंगलवार को पुल नदी में समा गया ग्रामणों का यह भी आरूप है कि पुल का चार पाया ठेकेदार और विभाग की लापरवाही के कारण बढ़ गया पुल जो टुटा है ये विभाग का जो है लापरवाही और पदाधी का ये जो कंट्रक्शन के जो मालिक हैं उनके लापरवाही से ये पूल टूटा है जो की काम जो है जो मापडंड का होना चाहिए वो मापडंड से काम नहीं हुआ जिसके कारण ये पूल टूटा है और हम परसासन से मांग करते हैं जो इस पर कड़ी से कड़ी कारजवाई होनी चाहिए और जो दोसी है उसको जेल जा इससे पहले भी बिहार में पुल टूटने की घटनाएं होती रही हैं। पुल की डिजाइन पर भी सवाल उठे थे। काफी पीछे है या लापरवा है और अधिकारियों की भरष्ट रवया सामने आही रही है। इस मामले पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में बताएं। बिहार जूरी तमाम ख़बरों के लिए बने रही है। आपकी बिलान प्या जारकन के साथ। नमस्कार। आपकी बिलान प्याँ है और आपकी क्या है।